दोस्तों अक्सर यार जो बिगनर्स है ना वो लो वैल्यू कंटेंट को लेकर के काफ़ी ज़्यादा परेशान है। जब भी वो अपनी वेबसाइट्स को एडसेंस के अप्रूवल के लिए भेजते हैं तो उनकी वेबसाइट पे लो वैल्यू कंटेंट का एरर आ जाता है और उनका जो वेबसाइट है गाइस वो रिजेक्ट कर दिया जाता है एडसेंस की तरफ से। तो ऐसी क्या गलती आप करते हो जिससे यार ये प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ रहा है, आपको क्या करना चाहिए इस प्रॉब्लम से बचने के लिए, सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा। तो गाइस अगर अभी चैनल पर नए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज यार सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो और साथ में जो बेल आइकन है इसे भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक करना भूलना मत। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सो लेट्स बिगिन. तो यहाँ पे जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो आपको कुछ इस तरह का प्रॉब्लम देखने को मिल रहा होगा अपने एडसेंस के डैशबोर्ड पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक मतलब कि क्रिएटर है स्मार्ट थिंकिंग डॉट इन से इनका वेबसाइट का नाम है, ठीक है। वेबसाइट अभी भी इंटरनेट पे अवेलेबल है। तो इसी वेबसाइट के थ्रू मैं आपको बताऊंगा कि आखिर आप क्या गलती करते हो जिससे आपको इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। तो अगर आपने उन गलतियों को जो मैं बताऊँगा उसको फिक्स कर लिया तो आपको ये जो प्रॉब्लम है बिल्कुल भी फेस नहीं करना पड़ेगा। तो इन्होंने भी यार जो एडसेंस का कम्युनिटी पोस्ट होता है वहाँ पर डाला था कि भाई हमारी भी वेबसाइट्स पे कुछ इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है तो किस तरह से हम इसे फिक्स करें। तो चलिए मैं इनकी वेबसाइट्स का एग्जांपल के थ्रू आपको बताता हूँ आपकी सारी गलतियां। तो यहाँ पे देखो ये है स्मार्ट थिंकिंग डॉट इन, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ठीक है। तो इन्होंने अभी भी अपने वेबसाइट पे देखो जो एडसेंस का जो एडेक्स कोड होता है वो डाल रखा है, ठीक है, एड डॉट टी एक्स टी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे पब्लिशर आईडी यहाँ पे है, लेकिन फिर भी अभी तक भी इन्हें इनकी वेबसाइट पे जो एडसेंस का अप्रूवल है गाइस वो नहीं मिला है, जस्ट इसी लो वैल्यू कंटेंट की वजह से, ठीक है। तो ये देखो कोई ऐसा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है कि आपकी वेबसाइट पे आ गया तो फिर आपका परमानेंट भाई आपकी वेबसाइट को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, फिर कभी भी आपके वेबसाइट पे अप्रूवल नहीं मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। बस जिस कारण से ये जो इशू है गाइस वो आया है उसे अगर आप फिक्स कर लेते हो तो हंड्रेड परसेंट गाइस आपकी बात जैसे आप अप्लाई करोगे एडसेंस के लिए आपको अप्रूवल मिल जाएगा इंस्टेंट। और अगर आप इस इशू से बचना चाहते हो परमानेंटली कि मतलब कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपको एडसेंस का अप्रूवल मिल जाए तो वीडियो को पूरा देखते रहो। तो यहाँ पे देखो यार सबसे पहली गलती मैं आपको बताता हूं यार, सभी लोग ज्यादातर जो करते हैं वो है गाइस जल्दबाजी। मतलब कि बस यार लोगों की यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह देख लिया, बस आपने वेबसाइट अपना क्रिएट कर लिया और फटाफट दो पोस्ट डाला, उसके बाद एडसेंस के लिए लोग भेज देते हैं। मतलब कि आज का जनरेशन ऐसा है ना, और आजकल ऐसा मतलब कि चल रहा है कि बस यार जल्द से जल्द पैसे कमाना है। तो भाई इतना भी जल्दबाजी मत करो यार। देखो जब भी बच्चा यार जब जन्म लेता है ना भाई तो वो धीरे धीरे सीखता है, समझता है, उसके बाद बोलना स्टार्ट करता है। जन्म के साथ ही तो वो बोलता बोलना स्टार्ट नहीं कर देता ना भाई। अगर ऐसा बच्चा कहीं देखा तो आप मुझे कमेंट करके बता देना यार, ठीक है। तो देखो यार चीज़ों को टाइम लगता है, तो थोड़ा आपको टाइम देना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि बस आज वेबसाइट बनाया कल एडसेंस के अप्रूवल के लिए भेज दिया, और कुछ लोग तो भाई जस्ट वेबसाइट बनाया तुरंत ही एडसेंस के अप्रूवल के लिए भेज देते हैं। तो ये गलती तो आपको बिल्कुल भी नहीं करना जो ज्यादातर बिगिनर्स करते हैं, ठीक है। इसलिए मैंने इसे पहले कवर कर दिया। अब अगली मिस्टेक की बात करूं तो वो है गाइस कस्टम कोड का। देखो यार काफी सारे जो बिगिनर ब्लॉगर्स हैं ना वो क्या करते हैं कि दूसरी की वेबसाइट्स को देख करके हूबहू उनकी तरह वेबसाइट्स को क्रिएट करना स्टार्ट कर देते हैं, उनकी वेबसाइट को पूरा कॉपी करने की कोशिश करते हैं। देखो यार, ये जो वेबसाइट है वो जनरेट प्रेस के थीम के ऊपर बनाया गया है, मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो जनरेट प्रेस का जो फ्री थीम है गाइस उसे यूज किया जा रहा है, ठीक है। लेकिन ऑफिशियली देखा जाए तो जनरेट प्रेस का थीम आपको कुछ इस तरह से नजर आएगा नहीं, ठीक है। यहाँ पे जो ये हेडिंग्स देख रहे हो, उसके पीछे बैकग्राउंड वगैरह देख रहे हो, ये तैयार किया गया है गाइस कस्टम कोड के थ्रू, जो चीज आपको नहीं करना है। देखो अगर आप स्टार्टिंग स्टेज में ही कस्टम कोड का यूज करोगे तो आपकी जो वेबसाइट का जो मतलब कि वेट होता है ना, काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाएगा। तो इससे, इस कारण से क्या होगा कि आपकी वेबसाइट की जो स्पीड है भाई वो काफ़ी कम हो जाएगी और फिर मतलब गूगल्स में ओपन काफ़ी ओपन होने में काफ़ी ज़्यादा डिले लेगा। तो स्टार्टिंग स्टेज में बिल्कुल भी ये गलती मत करो यार, अपनी वेबसाइट को सुंदर दिखाने के चक्कर में भाई आप बंदर बन जाओगे। इसलिए मैं आपको कहता हूं कि बिल्कुल भी यार कस्टम कोड वगैरह का आपको यूज़ नहीं करना। जनरेट प्रेस का जो फ्री थीम है भाई, उसका जो डिफॉल्ट थीम होता है उसी थीम के साथ आप चलो, उसी थीम के साथ आप काम करो, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको ये दिखाई दे रहा है भाई, ये जो हेडिंग्स है H2, उसके नीचे जो आपको ये बॉर्डर वगैरह दिखाई दे रहा है या फिर जो भी कलर करेक्शंस वगैरह इन्होंने किया भाई, ये कोड के थ्रू किया है, तो प्लीज़ इस चीज़ को आप ना करें, नहीं तो आपकी वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाएगी और फिर खुलने में दिक्कत होगा गूगल को, तो फिर गूगल आपको दिक्कत कर देगा, ठीक है। तो ये भी एक कारण होता है भाई इस तरह के मतलब कि प्रॉब्लम्स आने का, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आपको खास ध्यान देना है। और अगली जो प्रॉब्लम है गाइस वो है मल्टीपल कैटेगरीज को टारगेट करना, जो काफ़ी लोग करते हैं। देखो काफ़ी सारे जो बिगनर्स है ना, वो उनका माइंडसेट थोड़ा ऐसा होता है ना कि वो सोचते हैं कि यार हम हर एक चीज़ कर सकते हैं अपने ब्लॉग पे, मतलब कि हम हर एक चीज़ को टारगेट कर लेंगे, भले उनको एक भी चीज़ उनमें से नहीं आती, लेकिन वो हर एक चीज़ को टारगेट करने की कोशिश करते हैं इस सोच से कि भाई किसी ना किसी टॉपिक के ऊपर तो व्यूज़ आ जाएगा गूगल से, लेकिन ऐसा नहीं होता, ठीक है। ऐसे में बस आप अपने वेबसाइट्स पे कचरा भर रहे हो और कुछ नहीं। यहाँ पे देखो यार, education, the society, technology, smart वगैरह से रिलेटेड उन्होंने कितनी सारी कैटेगरीज बना दी और कुछ कैटेगरीज भाई एक दूसरे से सिमिलर है, मिलती जुलती है, ठीक है। तो ऐसे में गूगल खुद कंफ्यूज हो जाएगा, तो भाई किस तरह से अप्रूवल इनको मिलेगा। और प्लस यार देखो, अगर आपको मल्टीपल कैटेगरीज की नॉलेज नहीं है ना, तो बिल्कुल भी यार मल्टीपल कैटेगरीज को टारगेट मत करो। ये जो काम है ना भाई, वो न्यूज़ वेबसाइट्स का होता है कि मल्टीपल कैटेगरीज को लेकर के वो काम करते हैं, क्योंकि उनके पास भाई टीम होती है, हर एक कैटेगरी के ऊपर भाई क्वालिटी पोस्ट डालने वाली उनके पास टीम होती है। आप अकेले हो यार, तो अगर आप मल्टीपल कैटेगरीज को टारगेट करोगे तो किस तरह से आप कंसिस्टेंट तरीके से भाई अपना पोस्ट पर डे का डाल पाओगे? नहीं डाल पाओगे ना। और अगर डालोगे भी तो कचरा ही डालोगे, क्योंकि भाई क्वालिटी कंटेंट आप बना ही नहीं सकते, क्योंकि आपको मल्टीपल कैटेगरीज की नॉलेज नहीं है। बस आप इस सोच में, इस औहदे से बना रहे हो कि भाई बस किसी ना किसी पोस्ट पे सर्च से ट्रैफिक आ जाए और वहां से मैं अर्निंग वगैरह कर लूँ।
जब तक आपको एडसेंस का अप्रूवल ही नहीं मिलेगा फिर आप अर्निंग के लिए किस तरह से एलिजिबल होगे। तो स्टार्टिंग में बस कोशिश करो कि आप किसी एक सिंगल माइक्रो निच कैटेगरी के ऊपर काम करो। देखो यार मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जो जॉब टाइप वेबसाइट्स होती है उनको फटाक से अप्रूवल क्यों मिलता है, क्योंकि वो एक स्पेसिफिक कैटेगरी के ऊपर काम कर रही होती है, ठीक है। उनकी वेबसाइट्स पे आप देखोगे कि उनका जो वेबसाइट्स का थीम होता है, पैटर्न होता है, बिल्कुल एक जैसा रहेगा, मतलब कि जॉब से रिलेटेड ही कंटेंट होता है, जिस वजह से यार गूगल अच्छे से उसे समझ पाता है और इंस्टेंट उनको अप्रूवल भी दे देता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी मिस्टेक होती है जो अक्सर जो बिगिनर्स करते हैं। तो यहाँ पे जो भी मैंने आपको मिस्टेक्स बताया भाई, अगर आप इन्हें फिक्स कर लेते हो ना तो हंड्रेड परसेंट यार आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। और यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको एड ऑन कर देता हूँ। देखो यार स्टार्टिंग में आपको जैसे मान लो अगर आपने आज वेबसाइट्स क्रिएट किया है, थीम वगैरह सब कुछ सेटअप कर लिया वेबसाइट, और आपने दो पोस्ट डाला, उसके बाद आपको एडसेंस के अप्रूवल के लिए नहीं भेजना है। आपको मिनिमम यार देखो थर्टी डेज तक कंसिस्टेंट के साथ एक एक पोस्ट आपको अपनी वेबसाइट्स के ऊपर डालना है, एक सिंगल कैटेगरी को टारगेट करते हुए, ठीक है। और उसके बाद गाइस देखो आफ्टर थर्टी डेज ना आपको क्या करना है, अपनी वेबसाइट्स को एक बार चेक कर लेना कि आपकी जितनी भी पोस्ट है जो आपने थर्टी पेज पोस्ट डाला ना प्रीवियसली वो इंडेक्स हुए या नहीं, ठीक है। वो आप सर्च कंसोल में जाके चेकआउट कर लेना। उससे पहले आपको अपनी वेबसाइट्स को देखो, जैसे आप वेबसाइट्स वगैरह क्रिएट कर लोगे, सेटअप वगैरह कर लोगे ना, तो सबसे पहले आपको एक काम करना है कि अपनी वेबसाइट्स को यार गूगल सर्च कंसोल में सबमिट कर देना, ठीक है। वहाँ सबमिट कर दोगे ना, उसके बाद जो भी आप पोस्ट वगैरह डालोगे आ, हर दिन, वो क्या होगा, धीरे धीरे इंडेक्स होता हुआ आपका चला जाएगा, ठीक है। तो इंडेक्सिंग को भी आपको आफ्टर थर्टी डेज के बाद चेक करना है कि आपकी सारी की सारी पोस्ट गूगल में इंडेक्स हुई है या नहीं। इंडेक्सिंग किस तरह से आपको चेक करना है मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लो ये पोस्ट है, ठीक है, तो इसको आपको कॉपी करना है और यहाँ पे सर्च बार में टाइप करना है S I T E site, फिर यहाँ पे सेमी कॉलन डालना है, कॉलन डालना है, उसके बाद अपना जो यूआरएल है उसे पेस्ट कर देना है, उसके बाद एंटर प्रेस कर दो, ठीक है। तो अगर आपकी वेबसाइट गूगल में इस तरह से नजर आ रही है, इसका मतलब जो आपका ये पोस्ट है वो इंडेक्स्ड है, ठीक है। तो इस तरह से यार आपने आफ्टर थर्टी डेज के बाद सभी पोस्ट को एक बार चेक कर लेना। आ, फिर अगर आपका सारा का सारा पोस्ट प्रॉपर तरीके से इंडेक्स्ड हो चुका है गूगल में और थर्टी डेज हो चुका है, थर्टी पोस्ट आपकी हो चुकी है वेबसाइट्स पे, उसके बाद गाइस आप एडसेंस की अप्रूवल के लिए अप्लाई करो। हंड्रेड परसेंट यार आपको एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा और लो वैल्यू कंटेंट टाइप कुछ भी इशू नहीं आएगा। जो भी मैंने स्टेप्स बताए अगर आप उन्हें ठीक कर लेते हो तो, जो भी मिस्टेक्स वगैरह मैंने आपके साथ शेयर किया तो ठीक है। और रही बात एक और चीज़ लोगों के दिमाग में रहता है कि यार इंपॉर्टेंट पेज वगैरह हमने नहीं डाला तो उससे हमें एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल पाता है। तो देखो ये बिल्कुल मिथ है। मैं आपको एक वेबसाइट दिखाता हूं जहां पे बिल्कुल भी पेजेस वगैरह आपको नहीं दिखाई देगा, उसके बावजूद भी उस वेबसाइट पे एडसेंस का अप्रूवल है और मैंने खुद लिया हुआ है, ठीक है। तो जो पेजेस वगैरह होती है ना, अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस, फलाना टीम का, वो सब उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं करता। इंपॉर्टेंट है तो भाई आपका कॉन्टेंट, ठीक है, आप किस टाइप का कंटेंट अपनी वेबसाइट्स पे डाल रहे हो भाई, बस वो गूगल को चाहिए। आपका about us, contact us, privacy policy, इसे गूगल को क्या करना है यार, ठीक है। आपको इतने बड़े सेलिब्रिटी वगैरह थोड़ी हो यार जो आपको गूगल कॉन्टैक्ट करेगा भाई, आपके प्राइवेसी पॉलिसी पेजेस वगैरह को देखेगा।
तो ये सिक्योरिटी पर्पज से बना लेना चाहिए, लेकिन ये देखो एडसेंस के अप्रूवल में इसका कोई ज़्यादा रोल नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पे इस बंदे ने वैसे बना रखा है, लेकिन मैं आपको ज़्यादा जानकारी के लिए वेबसाइट एक शेयर करता हूँ भाई, ठीक है। एक सेकेंड रुको यार, आ, दिखा देते हैं वेबसाइट, एक सेकेंड। हाँ, यहाँ पे आप इस वेबसाइट्स को देख सकते हैं भाई, ठीक है। यहाँ पे आपको किसी भी तरह का about us, contact us, type pages, privacy policy कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ठीक है। और अगर मैं इसकी ट्रैफिक की बात करूँ तो आप ट्रैफिक भी देख लो यार, ठीक है। ट्रैफिक भी मैं आपको दिखा देता हूँ भाई, लोड हो जा सिमिलर वेब। देखो भाई ट्रैफिक भी 2 लाख से ऊपर का ट्रैफिक जा रहा है इस वेबसाइट्स पे। देखो 6 लाख पहले था, अभी 2 लाख के ऊपर ट्रैफिक है। तो ट्रैफिक भी भाई हाई फाई आ रहा है इस पर्टिकुलर वेबसाइट्स पे, और ये एडसेंस से मोनेटाइज्ड है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जो भी लोग मानते हैं कि भाई अगर हम about us, contact us, privacy policy ये सब नहीं बनाएंगे तो हमें एडसेंस का नहीं मिलेगा, तो ये सब सब बकवास है। देखो यार एडसेंस को अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस वगैरह से कोई लेना देना नहीं, बस लेना है तो आपके कंटेंट से, ठीक है। तो आपकी वेबसाइट्स पे आपका जो कंटेंट है भाई वो किंग होना चाहिए, तभी आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। जो भी चीज़ें मैंने यहाँ पे आपको बताया, अगर आप उन सभी चीज़ों को फॉलो करोगे तो आपको एडसेंस का अप्रूवल लेने से कोई नहीं रोक पाएगा और इस प्रॉब्लम का आपको सामना भी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि अगर ये प्रॉब्लम आ जाता है तो उसके बाद फिर फिक्स करना थोड़ा सा यार देखो मुश्किल भरा काम है, लेकिन ये सारी गलतियां अगर आप सुधार करके फिर से अप्लाई करोगे तो आपको इस कंडीशन में भी अप्रूवल मिल जाएगा। देन आई होप यार आज का ये वीडियो गाइस आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। बाकी आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye. और हाँ, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाना।